नमस्ते जी अरे ये बेंजी बहुत दिनों बाद पदा रहे हैं मुझे लगता है कि आप दो साल बाद आ रहे हैं हमारी दुकान पर भाईया घर का कुछ समान लेना था और मुझे आपकी एक हैल्प भी चाहिए थी बताओ ना बेंजी मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ और कैसे परेशान है आप भाईया पिछले तीन महीने से मेरे हस्बेंड की जोब चूट गई है और उन्हें कहीं काम भी नहीं मिल रहा है घर में पैसे की भी बहुत प्रोब्लम चल रही है और घर का राशन का समान भी ख जाए तब आप हमारी पेवेंट कर देना अरे आप हमारे पडोशी हैं कहीं बाग के थोड़े ना जा रहें जो भी समान चीए आप अराम से ले सकता है थैंक्यू भाईया आपने मेरी आखे खोल दी मैं पिछले दो साल से ओनलाइन शोपिंग कर रही थी पर आज हमारे उप पैसों की थोड़ी सी मुसीबत क्या पड़ी ओनलाइन वालों ने हमें समान देना बंद कर दिया वह पहले पेवेंट करवाते और फिर समान देते हैं पर भाया जैसे ही मेरे हजबन की जॉब लगेगी मैं आपकी पूरी पेवेंट आपको दे दूँगी आपको एक बात बो है वह आपकी वज़े से बरता है लेकिन आप लोग online shopping कर लेते हैं वह online shopping करने से हमें बड़ा नुक्सान होता है अगर आप online shopping करेंगे तो हमारी दुकंदारी का क्या होगा हमारे बालबचों क्या होगा तो यह बात आप विशेज ध्यान आपको समझना चाहिए हमेश्या काम आएंगे आपके आसपास के दुकंदार आप आपको हमारी मदद करें देखिए हमारी चोटे चोटे बच्चे हैं उनको भी हम सब्सक्राइब बेचते और भी बहुत से करचे अगर आप हमसे शोपिंग नहीं करेंगे तो हमारा क्या होगा हम कहां जाएंगे तो मैं तो आपसे विंति करूंगा आप अपनी सभी सहलियों को जरूर बोले कि हमसे ही समान ले ओनलाइन को छोड़ दीजिए वाइया मैं आपसे वादा करती हूं कि आज के वाद कभी भी ओनलाइन शोपिंग नहीं करूंगी और मेरी जितनी भी सहलिया है उन सब को समझाओंगी कि हमें ओनलाइन शोपिंग नहीं करनी चाहिए क्योंकि आज मेरे उपर पैसों की थोड़ी सी मुसीवत क्या पड़ी ओनलाइन वालों ने हमें समान देना बंद कर दिया और एक आप हैं वहिया कि मैं दो साल वाद आपकी दुकान पर आई हूं और आपने तुरंत मेरी मदद कर दी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद वहिया